हेलो दोस्तों, मैं हूं श्वेता शर्मा और आप सभी का स्वागत करती हूं आपके अपने YouTube channel Acharya fine homes में। तो दोस्तों आज हम आपको लेकर आए हैं कालवार के एक बहुत ही प्राइम लोकेशन पे, जहां हम आपको दिखाने वाले हैं फोर बी एच के हाउस जो कि पार्क फेसिंग रहने वाला है। अगर इसकी लोकेशन की हम बात करें तो दोस्तों ये इसकी लोकेशन रहने वाली है मेन कालवार रोड से एक किलोमीटर अंदर अंसल सुशांत सिटी में। इसके आसपास की कनेक्टिविटी अगर मैं आपसे बात करूं तो जयपुर रेलवे स्टेशन और सिंधी कैंप बस स्टैंड यहाँ से सोलह किलोमीटर के डिस्टेंस पर आपको मिल जाएगा। स्कूल्स की बात करूँ तो एम पी एस और वेदांता स्कूल आपको यहाँ से एक किलोमीटर के डिस्टेंस पर मिल जाएंगे। और हॉस्पिटल की अगर मैं बात करूँ तो चिरायु हॉस्पिटल यहाँ से दो किलोमीटर के डिस्टेंस पर आपको मिल जाएगा। साथ ही में एक बार आप इस विला का एलिवेशन देख सकते हैं मेरे पीछे। विला की अगर मैं बात करूं तो दोस्तों एक सौ तिरेपन स्क्वायर यार्ड का विला रहने वाला है। छब्बीस बाय तिरेपन के डायमेंशन में ये बना हुआ है। विला के जस्ट बाहर आपको चालीस फीट वाइड रोड मिल जाती है और आप देखेंगे कि विला पार्क फेसिंग है, इसके जस्ट सामने ही आपको मिल जाएगा बड़े साइज़ का पार्क। लोकेशन आप देख सकते हैं, आसपास की लोकेलिटी काफ़ी रेजिडेंशियल है। साथ ही में आप देखेंगे कि हमारा जो विला है इसी के जस्ट पास में पूरे टोटल चार विला यहाँ पर अवेलेबल हैं। तो चलिए दोस्तों हम हमारे विला के अंदर चलते हैं। इससे पहले मैं आपको बता देती हूँ कि ये जो प्रोजेक्ट है जे डी ए अप्रूव्ड है और साथ ही में नब्बे परसेंट लोनेबल भी है। तो चलिए हम हमारे विला के अंदर चलते हैं दोस्तों। ये हमारे विला का एंट्रेंस हो जाता है। आ, ये आपके कार के पार्किंग के लिए आपका बर्म एरिया हो जाता है और यहाँ से एंटर करेंगे तो आ जाएगा आपका पोर्च एरिया। एंट्री गेट जो आपको मिल रहा है आयरन का काफ़ी हैवी डोर आपको मिल रहा है। यहाँ से एंटर करेंगे तो काफ़ी बड़े साइज़ का आपको पोर्च एरिया मिल जाता है। आराम से आप अपनी यहाँ पे फोर व्हीलर पार्क कर सकते हैं और यहाँ पे आपको वाटर टैंक का प्रोविजन भी मिल जाता है। साथ ही में आपको यहाँ पे दो मेन एंट्री मिल जाएगी। एक आपकी मेन एंट्री यहाँ से हो जाएगी और सेकंड एंट्री आपको मिल जाएगी आपके राइट साइड से। तो अभी हम हमारे मेन एंट्री से एंटर करेंगे। फर्स्ट फ्लोर पे जाने के लिए आपको बाहर से स्टेयर्स मिल जाती है, जिससे कि आपके लिए ये बेनिफिट हो जाता है कि आप इसको रेंटल भी दे सकते हैं। रेंटल पर्पज़ से, इन्वेस्टमेंट के पर्पज़ से भी काफ़ी सही है। और ऊपर आपको एक बेडरूम और एक वॉशरूम मिल जाएगा। तो अभी हम चलते हैं हमारे ग्राउंड फ्लोर में। ये हमारी एंट्रेंस हो जाती है। तो जैसे हम एंटर करेंगे दोस्तों आ जाएगा हमारा living and dining area. Dimension की बात करें तो पंद्रह बाय पंद्रह के डायमेंशन में आपको आपका लिविंग एंड डाइनिंग एरिया मिल जाएगा। काफ़ी स्पेशियस आपको आपका लिविंग एंड डाइनिंग एरिया मिल जाता है। यहाँ पे आप आराम से अपना five seven seater sofa place कर सकते हैं। इसी के जस्ट सामने हमने यहाँ पर आपको एल ई डी पैनल दिया हुआ है वुडन का, काफ़ी बड़े साइज़ का। साथ ही में यहाँ पे आपको कुछ शेल्फ मिल जाते हैं, डेकोरेटिव आइटम आप यहाँ पर लगा सकते हैं। और बैक वॉल जो है इस पर आपको टेक्सचर पेंट मिल जाता है। फॉल सीलिंग की तरफ अगर हम देखेंगे तो एक बढ़िया डिज़ाइन के साथ में आपको फॉल सीलिंग मिल जाती है। साथ ही में इधर बढ़ेंगे तो यहाँ आ जाता है हमारा वॉश बेसिन और यहाँ पे आपको आपका लुकिंग मिरर मिल जाएगा। नीचे आपको स्पेस मिल जाता है स्टोरेज के लिए। साथ ही में इसी के जस्ट पास में आ जाता है हमारा कॉमन वॉशरूम। काफ़ी स्पेशियस हमारा कॉमन वॉशरूम होने वाला है।
फ्लोरिंग पे आप देख सकते हैं टाइल का वर्क है, वॉल पे भी आपको टाइल्स का वर्क दिया हुआ है। जो फिटिंग्स हैं ब्रांडेड फिटिंग्स यहाँ पे की गई है, सहरा के फिटिंग्स आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। यहाँ पे आपको मिलने वाले हैं तीन बेडरूम और आपका एक modular kitchen. तो पहले अभी हम हमारा किचन देख लेते हैं। बारह बाई छः के डायमेंशन में दोस्तों आपको आपका modular kitchen मिल जाएगा। स्पेस आप देखेंगे कि काफ़ी अच्छा आपको स्पेस मिल रहा है। वेंटिलेशन के लिए आपको प्रॉपर यहाँ पे बड़े साइज़ की विंडो मिल जाती है वेंटिलेशन और सनलाइट के लिए। और ये जो विंडो है आपको बिल्कुल फ्रंट में मिल रही है, ताकि अगर आपके मेन डोर पे कोई भी विजिटर आता है तो आप आराम से यहाँ से देख सकते हैं। आपको ऊपर काफ़ी अच्छे साइज़ के कैबिनेट मिल जाते हैं स्टोरेज के लिए, नीचे भी आपको ड्रॉर्स मिल जाते हैं। ये आपका वेट एरिया हो जाएगा और साथ ही में यहाँ पे आपको एक स्पेस मिल जाता है जहाँ पे आप अपना फ्रिज प्लेस कर सकते हैं। तो अभी हम चलेंगे हमारे फर्स्ट बेडरूम की तरफ। किचन के जस्ट पास में हमें एक बेडरूम मिल जाता है। बारह बाय दस के डायमेंशन में आपको ये बेडरूम मिल रहा है। इसको आप अपने अकॉर्डिंग किसी भी तरह यूटिलाइज कर सकते हैं। आप इसे बेडरूम भी बना सकते हैं, किड्स रूम बना सकते हैं, या फिर आप इसे अपने ड्राइंग रूम के हिसाब से भी बना सकते हैं। साथ ही में यहाँ पे आपको मिल जाती है काफ़ी बड़े साइज़ की विंडो, वेंटिलेशन और प्रॉपर सनलाइट के लिए काफ़ी अच्छा सोर्स आपको मिल जाता है। और जैसा कि हमने बताया था कि आपको एक एंट्री डोर भी मिल जाता है, ये आपकी सेपरेट एंट्री हो जाती है। अभी हम चलते हैं हमारे सेकेंड बेडरूम की तरफ। तो दोस्तों ये आ जाता है हमारा सेकंड बेडरूम। स्पेस आप देख सकते हैं काफ़ी स्पेशियस आपका ये बेडरूम रहेगा। बारह बाय बारह के डायमेंशन में आपको ये बेडरूम मिल रहा है। बेड लगाने के बाद भी आपको काफ़ी अच्छा स्पेस मिल जाएगा। वेंटिलेशन के लिए देखें तो आपको काफ़ी बड़े साइज़ की विंडो यहाँ पे मिल जाती है प्रॉपर सनलाइट और वेंटिलेशन के लिए। इससे थोड़ा पास में अगर हम आएंगे तो इधर हमारा ड्रेसिंग एरिया आ जाता है। ये हमारी वार्डरोब्स हो जाएंगी स्लाइड डोर के साथ में और वुडन की आपको वार्डरोब मिल रही है, आप देख सकते हैं। स्पेस आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा आपको मिल रहा है। आ, पास में आपका ड्रेसिंग आ जाएगा, लुकिंग मिरर आपका आ जाएगा, फुल वार्डरोब आपको मिल रही है, ऊपर भी स्पेस मिल जाता है। साथ ही में इधर की साइड आपको मिल जाएगा आपका अटैच वॉशरूम। ये आपका अटैच वॉशरूम हो जाता है दोस्तों। अब हम इसके प्राइस की एक बार बात कर लेते हैं। इसकी प्राइस की अगर मैं बात करूं, इसकी जो प्राइस रहने वाली है सिक्सटी लाख इसकी आस्किंग प्राइस रहने वाली है दोस्तों। सिक्सटी लाख में आपको फोर बी एच के हाउस मिलने वाला है। तो अभी हम चलेंगे हमारे थर्ड बेडरूम की तरफ, जो बिल्कुल इसी के पास में हमें मिल जाएगा। इसके डायमेंशन की अगर हम बात करें तो ये भी आपको बारह बाय बारह के डायमेंशन में मिल रहा है। बैक वॉल पे आप देखेंगे टेक्सचर पेंट आपको यहाँ पे मिल जाएगा। आराम से अपना बेड लगाएंगे तो अच्छा स्पेस आपको मिल जाएगा। फॉल सीलिंग में आप देखेंगे कि यहाँ पे आपको एक स्क्वायर शेप का डिज़ाइन मिल जाता है। साथ ही में इधर आ जाती है हमारी वुडन की वार्डरोब, स्लाइड डोर के साथ में है और स्पेस आप देख सकते हैं, ये पूरा आपका ड्रेसिंग एरिया हो जाता है। काफ़ी अच्छा स्पेस आपको मिल जाएगा स्टोरेज के लिए। पास में आ जाएगी हमारी विंडोज, वेंटिलेशन और प्रॉपर सनलाइट के लिए। और साथ ही में यहाँ पे आपको एक गैलरी भी मिल जाती है।
जिसमें आपको टैप भी मिल जाता है, तो आप इसे आराम से अपना वॉशिंग एरिया भी बना सकते हैं। और ऊपर आप देख सकते हैं कि यहाँ से काफ़ी अच्छा वेंटिलेशन आपको मिलता रहेगा, प्रॉपर आपको सनलाइट भी यहाँ से आती रहेगी। तो दोस्तों ये हमारा ग्राउंड फ्लोर था। अभी हम चलेंगे हमारे फर्स्ट फ्लोर की तरफ, जहाँ पे हम देखने वाले हैं एक बेडरूम और जो हमारा वॉशरूम है। जैसे मैंने आपको बताया था, इसकी जो स्टेयर्स है आपको बाहर से मिल रही है, तो आराम से आप जो फर्स्ट फ्लोर है उसको रेंट आउट कर सकते हैं। यहाँ पे आपको विंडो मिल जाती है काफ़ी बड़े साइज़ की, जहाँ से रोशनी प्रॉपर आ रही है, तो आपको ज़्यादा लाइट्स की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ये दोस्तों हमारा फर्स्ट फ्लोर आ जाता है। यहाँ पे हमें मिल जाएगा हमारा वॉशरूम और इसी के पास में हमारा वॉश बेसिन आ जाता है। आप देख सकते हैं ये हमारी रूफ हो जाएगी। काफ़ी अच्छा स्पेस आपको मिल रहा है रूफ के ऊपर, और यहीं पर आपको मिल जाएगा आपका एक बेडरूम। काफ़ी बड़ा बेडरूम आपको मिल रहा है। आप देखेंगे स्पेस काफ़ी अच्छा है। सोलह बाय बारह के डायमेंशन में आपको ये बेडरूम मिल रहा है। यहाँ पे आपको काफ़ी अच्छा डिज़ाइन दिया हुआ है, टेक्सचर आपको पेंट मिल जाता है और दोनों साइड आपको काफ़ी बड़े साइज़ की विंडो मिल जाती है प्रॉपर वेंटिलेशन और सनलाइट के लिए। साथ ही में इसमें आपको एक बालकनी भी मिलती है। तो चलिए हम हमारी बालकनी भी देख लेते हैं। वुडन का हैवी डोर आपको मिल जाएगा हर रूम्स के अंदर। ये हमारी बालकनी हो जाएगी, काफ़ी स्पेशियस है। और ये आपका फ्रंट व्यू है दोस्तों। सामने काफ़ी सारे यहाँ पे विलास बने हुए हैं और काफ़ी लोग रह भी रहे हैं, रेजिडेंशियल है ये लोकेशन बिल्कुल। बालकनी में आप देख सकते हैं कि आपको यहाँ पे स्टील की रेलिंग और ग्लास वर्क भी मिल जाएगा। तो इसी के साथ है दोस्तों, I hope आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा और आपको ये प्रोजेक्ट भी पसंद आया होगा। तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें सपोर्ट करें। आपके सपोर्ट से हमें मोटिवेशन मिलता है ताकि आगे हम और आपके लिए अच्छी अच्छी प्रॉपर्टीज़ लेकर आते रहें। कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताएं कि आप किस तरीके की प्रॉपर्टी चाहते हैं। इसी के साथ में आपको हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमेशा तीन चीज़ें मिलती रहेंगी। जो भी प्रॉपर्टी हम दिखा रहे हैं उसकी एच डी फोटोज़, उसका फ्लोर प्लान और जो उसकी करंट लोकेशन है वो आपको, और बेसिक डिटेल्स भी आपको हमारे चैनल पे मिलती रहेगी। इसी के साथ में thank you so much.